सब्सक्राइब कीजिए Tech Jugado चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
So hey guys welcome to my YouTube channel. So guys so guys finally आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ। यहाँ पर PUBG से अब बैन हटाने के लिए यहाँ पर PUBG Corporation से यहाँ पर बातचीत चल रही है और वहीं बातचीत में यहाँ पर फैसला निकल के आएगा। यहाँ पर जो Tencent से यहाँ पर जो PUBG जुड़ा था अब वो यहाँ से Tencent से अलग हो जाएगा और यहाँ पर अब PUBG केवल यहाँ पर ब्लू होल की कंपनी थी जो कि साउथ कोरियन कंपनी थी, अब केवल यहाँ पर ब्लू होल की तरफ से इस PUBG को लॉन्च किया जाएगा दोस्तों India में। दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर सबसे बड़ी खबर बता दूं, Indian Government ने यहाँ पर 118 चाइनीज़ एप्लीकेशन को यहाँ पर बैन किया था। उसी के यहाँ पर सबसे हाईलाइट सबसे हाईलाइट यहाँ पर PUBG को बनाया गया था और यहाँ पर PUBG को बैन कर दिया था। तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं यहाँ पर जितने भी यहाँ पर गेमिंग कम्युनिटी थी वो यहाँ पर अपसेट हो गई थी और उनके लिए अब यहाँ पर काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ निकल के आई है। और यहाँ पर PUBG Corporation ने यहाँ पर यहाँ पर स्टेटमेंट दे रही है कि यहाँ पर उनकी सिचुएशन को और India की जो गेमिंग कम्युनिटी है और यहाँ पर India की जितनी भी यहाँ पर ऑडियंस है जो गेमिंग से रिलेटेड और जितनी PUBG से रिलेटेड यहाँ पर लोग जुड़े हुए हैं उन सभी को देखते हुए यहाँ पर इस PUBG Ban को अब हटाने की यहाँ पर मांग की जा रही है। तो यहाँ पर PUBG Corporation official statements निकाला है। यहाँ पर दोस्तों आप लोग बता दें, PUBG Corporation fully understanding and respect for the measuring taking by the government. दोस्तों यहाँ पर PUBG Corporation का स्टेटमेंट आप लोग सुन लीजिए। And privacy security of player data is top priority of this company. It's hope to be work in hand in hand with the Indian government find a solution that will allow gamers to once again drop in the battleground will beings with Indians law and regulation. दोस्तों आप लोग बता दो ये PUBG Corporation का ऑफिशियली स्टेटमेंट था जिसमें यहाँ पर जितने भी PUBG के प्लेयर हैं उनकी सिक्योरिटी को यहाँ पर प्रायोरिटी देते हुए यहाँ पर कंपनी का यहाँ पर सबसे बड़ा ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर PUBG Corporation ने निकाला। अब आप लोगों को बता दूं यहाँ पर अब PUBG को यहाँ पर अनबैन किया जा सकता है और यहाँ पर PUBG को दोबारा से प्ले स्टोर पर लाया जा सकता है। दोस्तों India में आप लोगों को बता दूँ PUBG अब Tencent के साथ नहीं आएगा क्योंकि आप लोगों को बता दूँ Tencent एक चाइनीज़ कंपनी है और यहाँ पर ये PUBG को बनाया है ब्लू होल कंपनी। तो ब्लू होल कंपनी और Tencent यहाँ पर चाइनीज़ कंपनी मिलकर दोनों ने India में इस गेम को PUBG को लॉन्च किया था। लेकिन अब यहाँ पर Tencent को अब अलग किया जाएगा क्योंकि Tencent अब चाइना की कंपनी थी, क्योंकि चाइना हमारे India के जितने भी PUBG के प्लेयर हैं उन सभी का डाटा यहाँ से इंस्टॉल इंस्टॉल करके और अपने चाइना में यहाँ पर बेच रहा था। तो दोस्तों यहाँ पर इस चाइना में इस Tencent को अलग करके अब केवल ब्लू होल कंपनी ऑफिशियल जो कि साउथ कोरियन कंपनी है वो यहाँ पर PUBG को लेकर यहाँ पर India में दोबारा से रीलॉन्च करने वाली है। सो दोस्तों आप लोग बता दूं काफ़ी बड़ी खबर निकली आई है आप लोगों के लिए और आप लोग यहाँ पर PUBG को देख सकते हैं कि यहाँ पर PUBG कॉर्पोरेट PUBG पहले यहाँ पर Tencent के साथ आता था, लेकिन अब यहाँ पर Tencent केवल अब यहाँ पर PUBG केवल ब्लू होल PUBG Corporation की तरफ से ही आएगा। सो दोस्तों आप लोगों के लिए बड़ी खबर निकल के आई है और आप लोग यहाँ पर PUBG के जो ऑफिशियली स्टेटमेंट है जो कि अभी अभी रिलीज हुआ है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो PUBG corporation is activity monitoring the situation surrounding the recent ban. दोस्तों यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हार्ड वर्क करने के बाद और काफ़ी ज़्यादा आप लोग सोच सकते हो कि PUBG की यहाँ पर कितनी बड़ी यहाँ पर डिमांड है। तो यहाँ पर PUBG को बैटल, PUBG बैटल ग्राउंड को यहाँ पर PUBG की इतनी लोकप्रियता ज़्यादा हो चुकी है कि यहाँ पर PUBG Corporation अब यहाँ पर Tencent को अलग करके अब केवल यहाँ पर India में खुद ही लॉन्च होने वाला है PUBG ब्लू होल के साथ। यहाँ पर PUBG ने काफ़ी PUBG ने यहाँ पर दोस्तों ऑफिशियली ट्वीट करके भी बताया, आप लोग देख सकते हो PUBG Corp says that it will will look into publication PUBG Mobile into India to get around the ban of the game in the country. As the Korean film PUBG Corporation could theoretically publish that game in India with no issue. तो यहाँ पर PUBG का द्वारा यहाँ पर आप लोगों को बता दूं रीट्वीट करके बताया गया है कि PUBG corporation license the Indian PUBG ID Tencent the Chinese company to be developed as publish the game globally including in India. So the game was recently banned in India for the for being a Chinese app. So PUBG Corp would be publishing the game as a Korean entirely. दोस्तों मैंने आप लोग बता दिया PUBG को अब यहाँ पर बिल्कुल हटाने वाले हैं और यहाँ पर इस PUBG पूरे पूरे PUBG गेम को अब यहाँ पर कोरियन कंपनी यानी कि ब्लू होल की तरह यहाँ पर ब्लू होल कंपनी में यहाँ पर इसे लॉन्च करने वाली है India में। सो दोस्तों फिर यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट नहीं बचेगा इस PUBG ban, PUBG को बैन करने के लिए। तो दोस्तों आप लोगों मैंने यहाँ पर पूरी फुल इन्फॉर्मेशन बता दी कि यहाँ पर PUBG को अब यहाँ पर India से बैन हटाने वाली है। और दोस्तों इसमें यहाँ पर लगभग यहाँ से एक या डेढ़ महीने का टाइम लग सकता है, लेकिन यहाँ पर PUBG अब अनबैन हो जाएगा और यहाँ पर 118 चाइनीज़ एप्लीकेशन बैन हुए थे जिसमें से केवल PUBG को ही अनबैन किया जाएगा। सो दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी न्यूज़ निकल के आई है और आप लोगों को मैंने यहाँ पर फुल इन्फॉर्मेशन बता दी है कि अब यहाँ पर PUBG को अनबैन किया जा रहा है और PUBG का यहाँ पर ऑफिशियली स्टेटमेंट आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और आप लोग देख सकते हो यहाँ पर further update will be later when date will be available. So दोस्तों thank you, thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।